नमस्कार कोईग इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके वार्षे पे वीडियो कॉल नहीं दिखाई दे रहा है नहीं सो हो रहा है अगर आपके वार्षे पे कोई भी वीडियो कॉल करता है या आता है तो settings को open करते हैं open करने के बाद अब आपको उपर की ओर scroll करना है scroll करने के बाद आपके phone में एक apps, app list, app management के नाम से कोई भी एक option दिखेगा तो हमारे phone में apps दिया गया है तो चलिए हम apps पे click करते हैं और आपके phone में जो भी दिया गया है आपको उस पे click करना है उसके बाद आपको app management पे जाना है जाने के बाद आपके phone में जो भी apps होगा यहाँ पे दिखने लगेगा तो इसमें आपको क्या करना है कि वार्टसेप को ढूंड लेना है ढूंडने के बाद अब आपको क्या करना है कि वार्टसेप पे click करना है क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है कि श्टोरेज इवजेच पे जाना है और यहां से आपको किलियर कैस करना है यहां से आपको किलियर डाटा नहीं करना है नहीं तो आपका जो आकाउंट है वह वार्टसेप से लॉग आउट हो जागा उसके बाद आपको बैक करना ह बैक करने के बाद यहाँ पर आपको एक manage notifications का option मिलेगा अब आपको यहाँ पे click करना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक अलाव नोटिफिकेशन होगा तो यहां सी इसको on कर देना है अगर आपके फोन में यह off होगा तो आपके वार्षे पे कोई भी वीडियो कॉल आएगा तो आपको सो नहीं होगा केवल आपको ring आएगा लेकिन पता नहीं चलेगा की call की धर्ष जा रहा है तो इसको on कर लेना है उसके बाद उपर की और स्क्रॉल करना है और यहां पर जो भी यहां पर off दिख रहा है सभी को आपको बारी बारी से इस तरह से on कर लेना है on करने के बाद आपको यहां से back करना है back करने के बाद आपको अपने phone में वार्षेप को open करना है open करने के बाद आपको three dot पे click करना है और यहां पर आपको settings का option मिलेगा आपको यहां पे जाना है उसके बाद आपको उपर की ओर scroll करना है स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक notifications का option मिलेगा अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद उपर में आपको एक three dot का option मिलेगा अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपको reset notification settings पर क्लिक कर देना है तो इस प्रोब्लेम को इस तरह से ठीक कर सकते हैं धन्यवाद